नमस्कार बच्चों, आज हम लोग सॉल्व करेंगे Jharkhand Board का जो मॉडल सेट पेपर आया है उसको आज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो ठीक है बच्चों, तो इस बार देखो थोड़ा सा पैटर्न में चेंज हुआ है। जो क्वेश्चंस होंगे वो 100 मार्क्स के होंगे, ठीक है। पास मार्क्स 33 ही रहेगा। टाइम हमारा थ्री थ्री आवर्स का है जो हर साल होता है, उसी तरह थ्री आवर्स का टाइम होगा, ठीक है। और इस बार क्वेश्चन जो है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 59 है, ये कुछ पहले से ज़्यादा आ गया। तो एक्चुअली ये ज़्यादा इसलिए हो गया क्योंकि देखो इसमें हमारा जो क्वेश्चन होगा वो चार सेक्शन में होगा। देखो ध्यान से, हमारा जो क्वेश्चन है वो चार सेक्शन में है। तो क्या चार सेक्शन है हमारे पास? पहला सेक्शन ए है, देखो पहला सेक्शन यहाँ पर ए है। पहला सेक्शन पहला सेक्शन ए में क्या कह रहा है कि खंड ए में 30 वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं तथा 10 खाली स्थान प्रकार के प्रश्न हैं, प्रत्येक एक अंक का है। तो देखो 30 तो ऑब्जेक्टिव होगा जिसके ऑप्शंस होंगे, 30 ऑब्जेक्टिव्स है जिसके ऑप्शंस हैं, और 10 जो है वो हमारा फिल इन द ब्लैंक्स होगा, ठीक है, वो अपने को भरना होगा, है ना। सब एक एक मार्क्स का है तो 40 मार्क्स तो यहाँ से आ गया, मतलब एक तरह से इस बार ना 40 मार्क्स का जो है ना ऑब्जेक्टिव आ गया। हमारा जो 40 मार्क्स का है वो ऑब्जेक्टिव आ गया, 40 मार्क्स यहाँ से आ जाएगा, ठीक है, 40 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आ गया। सेक्शन बी जो है, खंड ब जो है उसमें 10 प्रश्न होंगे, सब दो दो मार्क्स का होगा, है ना। 10 प्रश्न, देखो 10 क्वेश्चन जो है वो सेक्शन बी से है हमारा, 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन सेक्शन बी से, और सब कितने कितने मार्क्स का है, दो दो मार्क्स का है। इसका मतलब सेक्शन बी से तुमको 20 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। सेक्शन सी है उसमें 5 क्वेश्चन होंगे चार चार मार्क्स के। सेक्शन सी, ये तो सेक्शन बी का दूसरा सेक्शन का बात कर लें। तीसरा सेक्शन सी है, 5 क्वेश्चन होंगे चार चार मार्क्स के, है ना, 5 क्वेश्चन होंगे चार चार मार्क्स के। इसका मतलब यहां से भी अपने को 20 मार्क्स आने वाला है, ठीक है। और फिर देखो यहाँ पे सेक्शन, यहाँ पर जो है ना सेक्शन जो है 10 क्वेश्चन होंगे, और यहाँ पर देखो जो सेक्शन डी है तुम्हारा उसमें 4 प्रश्न है, वो जो है हर एक में 5-5 मार्क्स ये भी दिया रहेगा, 5 मार्क्स 4 क्वेश्चन होगा 5-5 मार्क्स का, ठीक है। तो यहाँ पर 5 क्वेश्चन था 4-4 मार्क्स का, यहाँ 4 क्वेश्चन है 5-5 मार्क्स का, ये 6 गलती से लिख दिया यहाँ पर, 5 मार्क्स होगा ऊपर में, तो ये यहाँ से भी 20 मार्क्स तुमको मिलेगा। तो 20, 20 40, 20 60 और 40 100, 100 मार्क्स का हमारा क्वेश्चन होगा। इस तरह से क्वेश्चन होगा, मतलब एक कह सकते हैं ऑब्जेक्टिव हो गया, शॉर्ट क्वेश्चन वेरी शॉर्ट हो गया, है ना, ऑब्जेक्टिव इसको बोल सकते हैं, ये वेरी शॉर्ट हो गया, ये क्या है तुम्हारा शॉर्ट हो गया, और ये तुम्हारा लॉन्ग हो गया। ये हमारा पैटर्न है, बहुत अच्छा पैटर्न है। और इस बार अच्छा मार्क्स भी आ, आ, आ जाएगा क्योंकि हमारा जो ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चंस वो ज़्यादा हो गया है, तो मार्क्स भी अच्छा खासा आ सकता है। सब बच्चा जो अगर मेहनत करेगा तो मार्क्स भी अच्छा आएगा। और Jharkhand Board का अपना एक स्टैंडर्ड है, और इस वजह से इसमें सारे चैप्टर से लगभग लगभग जो है ना क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप जो है बिहार बोर्ड की तरह नहीं छोड़ सकते हैं कि कुछ चैप्टर पढ़ के काम चला लेंगे, ऐसा नहीं होगा, आपको हर चैप्टर इसमें पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो चलो हम लोग अब शुरू करते हैं।
देखें क्या क्या मॉडल पेपर में आया है। तो पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, एफ एक्स इक्वल्स टू, ये है ना, इसको मॉडुलस बोलते हैं, मॉडुलस एक्स है ये, है ना, ये वाला चीज़ क्या मॉडुलस एक्स है, ठीक है। तो ये मॉडुलस एक्स है तो ये फंक्शन कैसा फंक्शन है, मॉडुलस फंक्शन है, मापांक फलन जिसको बोलते हैं। तो ये ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दूसरा क्वेश्चन देखो, एफ एक्स क्या है तुम्हारे पास, एफ एक्स जो है तुम्हारे पास, इसका देखो अगर सॉल्यूशन देखोगे तो एफ एक्स क्या है तुम्हारे पास, x by x plus one है, ठीक है। एफ एक्स क्या है तुम्हारा, x by x plus one है। अपने को एफ टू चाहिए, एफ टू चाहिए तो फंक्शन का क्या बात होता है कि जो चाहिए वो तुम जो है हमेशा एक्स की जगह डाल दो, तो ऊपर आ गया टू और यहाँ आ गया टू प्लस वन, तो इस तरह से टू बाई थ्री, तो हमारा टू बाई थ्री आंसर, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, principal value of cos inverse minus one by two, इसका प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है, cos inverse minus one by two का प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है अपने को, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लगता है ये टू पाई बाई थ्री होगा, थ्री पाई बाई फाइव ले लो, कुछ भी है यहाँ पे, ये थोड़ा सा लग रहा है कि छूट गया है तो उसको देख लेना है। तो ये actually three pi by four है, ये ये थ्री पाई बाई फोर है, ठीक है। तो चलो देखो इसका सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। क्या आ रहा है तुम्हारा, किसका हमको निकालना है principal value, cos inverse minus one by two का। तो अपने को पता है इनवर्स हम लोगों ने पढ़ लिया है, तो कॉस इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है, pi minus cos inverse x होता है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग लिख सकते हैं pi minus cos inverse one by two. तो पाई तो ठीक है और minus one by two cos में किसका वैल्यू होता है, सिक्सटी डिग्री का, पाई बाई थ्री का, तो ये पाई बाई थ्री आ गया। तो क्या आया, pi minus pi by three, तो टू पाई बाई थ्री। तो हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन सी सही आंसर है, ठीक है बच्चों, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Sine inverse x plus cos inverse x की, तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, पाई बाई टू होता है, ठीक है बच्चों, सबको पता ही होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये देखो ए दिया हुआ है, टू ए अपने को निकालना है, ठीक है। तो ऑब्वियसली टू ए कहने का मतलब टू और ए के जगह ए डाल दो, ए क्या है हमारा, थ्री है, फाइव है, फाइव है, माइनस फोर है, डालो टू से मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ओ सॉरी यहाँ सिक्स था ना, ये वाला चीज़ सिक्स है, तो यहाँ क्या हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व और फाइव टू जा टेन और माइनस फोर टू जा माइनस एट। तो कौन सा ऑप्शन लग रहा है, six twelve ten minus eight, option A ही हमारा सही आंसर है। समझ में आ गया बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कह रहा है इसका वैल्यू क्या होगा, ये जो है तुम्हारा एक्चुअली ये डिटर्मिनांट है, इसका वैल्यू क्या होगा, ये मैट्रिक्स की तरह दे दिया बट ये डिटर्मिनांट है। तो देखो ये डिटर्मिनांट है हमारे पास x plus y, y plus z, z plus x, z x y, one one और ये वन है ऐसा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, आ, आर वन और आर टू को ऐड कर ले रहे हैं, apply R one becomes R one plus R two. तो आर वन और आर टू को जब हम लोग जोड़ देंगे तो ये क्या होगा, x plus y plus z, तो यहाँ से हो गया x plus y plus z, यहाँ भी y plus z plus x, तो यहाँ भी हो जाएगा x plus y plus z, और यहाँ भी z plus x plus y, तो यहाँ भी हो जाएगा x plus y plus z, ऐसा हो गया। और ये तो हमारा z है, ये तो हमारा x है, ये हमारा y है, ये हमारा वन, ये है हमारा वन, ये है हमारा वन, ठीक है। अब देखो कॉमन ले लेते हैं x plus y plus z इससे, है ना, कॉमन ले लिए x plus y plus z common ले लिए, तो देखो अंदर क्या बच रहा है हमारा, one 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 z x y one one one, ठीक है, ऐसा आ गया। तो देखो अब दो रो सेम आ गया है ना, आर वन और आर टू से आर वन और आर थ्री सेम है, तो जब किसी भी डिटर्मिनेंट का दो रो या दो कॉलम आइडेंटिकल हो जाए, सेम हो जाए, तो उसकी वैल्यू जीरो होती है। तो आंसर क्या आ गया, जीरो आ गया। तो हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है, जीरो। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो यहाँ पर tan inverse x plus cot inverse x, तो अपने को पता है tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है, पाई बाई टू, तो d by d x pi by two, तो ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्या कह रहा है कि हमारे पास y इक्वल्स टू क्या दिया हुआ है, cos log x दिया हुआ है, ठीक है, और अपने को dy by D x निकालना है, तो cos का डिफ्रेंसिएशन होता है माइनस साइन लॉग x और log x का आ जाएगा वन बाई एक्स, तो इस तरह से क्या आ गया तुम्हारा minus sine log x by x, है ना, ये वन बाई एक्स था तुम्हारा, तो x, तो option minus sine log x by x, option B हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ई का पावर लॉग एक्स, थोड़ा सा ध्यान दो बेटा कि ई का पावर लॉग एक्स है ना, एक्चुअली इस ई का पावर है, लॉग का बेस भी ई है हमारा, तो एक्चुअली इसका वैल्यू जो होता है वो हो जाता है एक्स, ये वाई है तुम्हारा, और इसका वैल्यू हो गया एक्स, है ना, और ये है वाई। अब इसका डिफ्रेंसिएशन कर लो dy by d x, तो ये क्या आ जाएगा, एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन, तो ऑप्शन ए हमारा सही है। इसका फंडामेंटल लॉग आइडेंटिटी बोलते हैं बेटा इसको, ए का power log n base a हो तो इसकी वैल्यू एन होती है, ये फंडामेंटल लॉग आइडेंटिटी होता है। वही हो गया ई का पावर लॉग एक्स, एक्चुअली यहाँ पर बेस दिख नहीं रहा है, बेस ई छुपा हुआ है, तो ये तुम्हारा एक्स हो गया। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, y equal to two to the power x, इसका डिफ्रेंसिएशन कर लो dy by d x, तो टू का पावर x का टू का पावर x हो जाता है और फिर लॉग टू, ठीक है, तो ये हमारा टू का पावर x लॉग टू, ये डिफ्रेंसिएशन होता है किसका, Two to the power x का। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब अपने पास दिया हुआ है x square plus y square plus two y equals to fifteen और अपने को d y by d x चाहिए, तो एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो तो एक्स स्क्वायर का differentiation two x, y square का डिफ्रेंशिएशन टू वाई और वाई का फिर आ जाएगा d y by d x plus two और वाई का हो जाएगा d y by d x और ये आ गया हमारा जीरो। ठीक है, तो आप सारा से टू कॉमन निकाल लो, तो टू कॉमन निकाल लिए तो x plus y d y by d x plus d y by d x हो रहा है यहाँ पर, और ये आ गया जीरो, तो ये तो टू जाके उधर जीरो हो जाएगा, तो खत्म हो गया टू इधर से। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इस x को उठा के इधर ले आ रहे हैं तो माइनस एक्स बचा, और यहाँ से d y by d x common निकाल रहे हैं तो d y by d x common निकाल लिए तो यहाँ बच रहा है वाई और यहाँ बचा वन। तो इस तरह से देखो हमारा क्या आ गया, इस तरह से हमारा आ गया d y by d x equals to minus x by y plus one. तो d y by d x और minus x by y plus one है ना, तो ये क्या आया minus x by y plus one, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है हमारे पास, y equals to cos inverse x cube, अपने को d y by d x निकालना है, तो d y by d x, तो इसमें देखो दो फंक्शन, पहले तो इनवर्स का फंक्शन आ गया, फिर एक्स क्यूब का फंक्शन है। तो कॉस इनवर्स का क्या होता है, minus one by root under one minus x square, x क्या है एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब का स्क्वायर करेंगे तो एक्स सिक्स हो जाएगा, फिर एक्स क्यूब का क्या आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो फाइनल आंसर जो हमारा आएगा minus three x square by root under one minus x का पावर सिक्स, तो minus three x square by root under one minus x का पावर सिक्स, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। थर्टीन, थर्टीन देखो क्या है हमारा, y equals to two x cube plus three x square plus six, कह रहे हैं d two y by d x square, दो बार डिफ्रेंशिएट करना है इसको। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है हमारा, d y by d x two x cube का क्या आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, और थ्री एक्स स्क्वायर का क्या आ जाएगा टू एक्स, और सिक्स का तो जीरो हो गया, चलो जाने दो। तो d y by d x क्या आ गया हमारा six x square plus six x. ठीक है, अब फिर से डिफ्रेंशिएट कर लो तो d two y by d x square हो जाएगा, और अब क्या आ जाएगा ट्वेल्व एक्स और प्लस सिक्स, तो twelve x plus six, option B हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फोर्टीन क्या कह रहा है, rate of the change of area of a circle with respect to it radius r at r equal to six centimetre. कहता है वृत्त के क्षेत्रफल के परिवर्तन की दर इसके त्रिज्या के सापेक्ष ज्ञात कीजिए, त्रिज्या छः सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि एरिया जो होता है सर्कल का वो कितना होता है। तो एरिया इक्वल टू होता है pi r square, area equal to कितना होता है पाई आर स्क्वायर. अब बोल रहा है रेडियस के रिस्पेक्ट में करना है, तो रेडियस के रिस्पेक्ट में इसको जो है ना d A by d r, तो आर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, तो पाई आर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आर स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, ठीक है। अब कहाँ पर बोला कब, जब आर छः सेंटीमीटर हो तो D A by D R, और जब आर क्या है तुम्हारा छः सेंटीमीटर है तो क्या आ गया तुम्हारा टू पाई और आर के जगह छः, तो कितना आया ट्वेल्व पाई, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा सही से है आंसर, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर कर चलते हैं हम लोग। फोर्टी के बाद आते हैं फिफ्टीन पर। फिफ्टीन देखो क्या है तुम्हारा, इंटीग्रेशन x का power minus one d x, actually में ये लिखा हुआ है one by x d x है ना, तो one by x d x का क्या होता है log modulus x base e plus c, तो हमारा जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो one integration one d x है, वन डी एक्स, तो वन तो बाहर ले लो, डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स होता है और प्लस कांस्टेंट के ले लो या सी ले लो, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। टेन एक्स, ठीक है, इंटीग्रेशन क्या है तुम्हारा टेन एक्स, और अपने को याद है टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है log sec x, log modulus sec x plus c, but यहाँ पर देखो सेक नहीं है कॉस है, तो इसी सेक को हम लोग क्या लिख सकते हैं log one by cos x plus c, cos को ऊपर लेके जाएंगे माइनस आ जाएगा, तो लॉग कॉस एक्स का power minus one plus c, तो माइनस बाहर ले लेते हैं, minus log modulus cos x plus c, तो minus log log modulus cos x plus c, option B हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग करते हैं एटीन। अच्छा देखो एटीन क्या है हमारा, एटीन है e to the power x tan inverse plus one by one plus x square d x. तो देखो आई क्या है हमारे पास, आई जो हमारे पास है वो इंटीग्रेशन है ई का power x tan inverse x, ठीक है, यहाँ एक्स छूट गया, एक्स होगा, और plus one by one plus x square और डी एक्स ये है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं इसमें लेट मान लेते हैं, क्या मानते हैं f x equals to tan inverse x, तो एफ डैश एक्स अगर करेंगे तो क्या आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स का differentiation one by one plus x square. तो इस तरह से देखो ये क्या आ गया I equals to ई का पावर एक्स, ये है एफ एक्स और प्लस एफ डैश एक्स और डी एक्स, और इसका अपने को पता है क्या होता है, ये ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ई का पावर एक्स एफ एक्स होता है, ठीक है, प्लस सी, इसका मतलब ई का पावर एक्स और एफ एक्स क्या हमारा टेन इनवर्स एक्स और प्लस सी, तो हमारा जो सही आंसर है वो ई का power x tan inverse x plus c, ये हमारा जो है क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है तुम्हारा, I equals to integration d x by nine plus x square. तो I equals to क्या है तुम्हारा, ये एक्चुअली ये लिखा हुआ है वन बाई थ्री का square plus x square d x, ठीक है। तो इसका अपने को पता है कि इंटीग्रेशन अपने, अपने लोग जानते हैं integration d x by a square plus x square क्या होता है, ये होता है one by a tan inverse x by a, ठीक है, प्लस सी। तो यही आ जाएगा वन बाई ए, ए के जगह थ्री है, टेन इनवर्स एक्स मतलब x by a, x by three plus c, तो one by three tan inverse x by three, ये हमारा ऑप्शन बी इसका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इंटीग्रेशन है हमारा a to b x to the power five d x. तो अपने लोगों को क्या करना है, एक्स का पावर फाइव का इंटीग्रेशन कर दो, तो एक्स का पावर सिक्स बाई सिक्स और लिमिट लगा दो, कहाँ से कहाँ, ए से बी। तो बी पहले रखेंगे तो बी का power six by six minus a का power six by six, LCM आप ले लो सिक्स, तो बी का पावर सिक्स माइनस ए का पावर सिक्स, और ऑप्शन आ रहा है ऑप्शन बी, बी का पावर सिक्स माइनस ए का पावर सिक्स बाई सिक्स, ठीक है। तो यह था तुम्हारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो क्या आ रहा है तुम्हारा, आ रहा है तुम्हारा two to four one by x d x, और अपने को पता है क्या कि वन बाई एक्स का क्या होता है, लॉग मॉडुलस एक्स, और इसका कहाँ से कहाँ, दो से चार तक, दो से चार तक, ठीक है। तो लॉग फोर आया माइनस लॉग टू आया, और ये कितना आ गया लॉग फोर बाई टू, और ये कट के टू हो गया, और ये कितना आ गया हमारा लॉग टू आ गया। मतलब हमारा आंसर ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the order of the differential equation, इसका ऑर्डर बोल रहा है। तो हमारे पास क्या है, d y by d x plus five y equal to zero, ये इसका ऑर्डर बोल रहा है। तो अपने को इसमें बस ये देखना है कि ये कितने बार डिफ्रेंशिएट हुआ है। तो एक बार डिफ्रेंशिएट हुआ है ना, तो इसका ऑर्डर वन हो जाएगा। ऑर्डर कितना है इसका, वन हो गया, ठीक है बच्चों। तो ट्वेंटी टू का जो है ऑर्डर वन हो गया तुम्हारा, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। डिफरेंशियल इक्वेशन दिस, ये हमारे पास इसका डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना है, द डिफरेंशियल इक्वेशन इतना। तो y इक्वल टू कितना है तुम्हारे पास, x square plus two x plus c है। इसमें कितने आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, अगर ध्यान से देखो तो इसमें एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट c है, तो इसका मतलब इस इक्वेशन को हम सिर्फ एक बार डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो dy by D x हो गया तुम्हारा, एक्स स्क्वायर का टू एक्स आ गया और टू एक्स का टू आ गया, तो बहुत ही आसान सही है, एक तरफ लेके आ जाओ। तो d y by d x minus two y minus two equal to zero, और ये सी ऑप्शन जो हमारा है वो सही ऑप्शन है, ठीक है बच्चों। ये था तुम्हारा ट्वेंटी थ्री। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर देखो मॉडुलस, मॉडुलस क्या है, minus i cap plus two j cap plus three k cap, ये क्या आ जाता है तुम्हारा root under माइनस वन का स्क्वायर, आई का जो कोफिशिएंट है इसका स्क्वायर, जे का कोफिशिएंट का स्क्वायर और के के कोफिशिएंट का स्क्वायर। तो रूट अंडर आई का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन, फोर और नाइन, तो कितना आ गया रूट फोर्टीन। तो हमारा जो आंसर सही है वो ऑप्शन डी है, रूट फोर्टीन। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्वेंटी फाइव, ए और बी दिया हुआ है हमारे पास। ए क्या है तुम्हारा, ए वेक्टर है तुम्हारा three i minus two j plus k, और वेक्टर बी क्या है तुम्हारा, वेक्टर बी क्या है तुम्हारा four i minus five j plus three k. अपने को क्या करना है, ए डॉट बी निकालना है, ए डॉट बी निकालना है। तो मल्टीप्लाई करो, फोर थ्री जा twelve, I dot I zero, I dot I one होता है, minus minus plus five two जा टेन, जे डॉट जे वन हो गया, plus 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 three one जा थ्री, के डॉट के वन हो गया, तो बारह दस बाईस तीन पच्चीस, तो हमारा आंसर पच्चीस है, ऑप्शन सी हमारा जो है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है कि direction cosine of Z axis, तो जेड एक्सिस का डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएगा, है ना, जेड एक्सिस वाले में एक्स वाला कोऑर्डिनेट जीरो, वाई वाला कोऑर्डिनेट जीरो, बस जेड वाला वन हो जाएगा, तो ऑप्शन सी हमारा सही ऑप्शन है। ठीक है, तो जेड एक्सिस का ये हमारा डायरेक्शन कोसाइन हो गया। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्वेंटी सेवन कह रहा है L M N direction cosine, तो डायरेक्शन कोसाइन अगर एल एम एन है तो क्या होता है, L square plus M square plus N square equal to one. ठीक है, ये इसका प्रॉपर्टी होता है कि अगर डायरेक्शन कोसाइन है तो उसके स्क्वायर का सम जो है वो वन होता है, तो ऑप्शन जो डी है हमारा वो सही ऑप्शन है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्वेंटी एट, अब बोल रहा है डिस्टेंस निकालना है, किसके किसके बीच का डिस्टेंस निकालना है। एक एक पॉइंट मान लो ए दिया हुआ है क्या, फोर थ्री सेवन, और एक पॉइंट क्या दिया हुआ है one minus one minus five, इसके बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो बहुत सिंपल है, ये बी मान लो, तो ये ए बी के बीच का डिस्टेंस अगर निकालेंगे तो root under y two minus y one, one minus four का स्क्वायर कर लो, plus x two minus x one, फिर y two minus y one, minus one minus three का स्क्वायर कर लो, और फिर z two minus z one, minus five minus seven का स्क्वायर कर लो। तो ये आ गया तुम्हारा माइनस थ्री का square nine plus minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, अब प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर फोर। ठीक है, तो ये आ रहा है तुम्हारा। अब इसको ऐड कर लो, यहाँ से सिक्सटी वन सिक्सटी नाइन आ गया ऐड करने के बाद, तो वन सिक्सटी नाइन का रूट क्या होता है थर्टीन, तो ऑप्शन सी जो है हमारा वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ट्वेंटी नाइन जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, क्या है तुम्हारा, देखो पी ए दिया है, पी बी दिया है, पी ए इंटरसेक्शन बी दिया है, पी ए यूनियन बी निकालना है। तो अपने को पता है कि P P A union B का फॉर्मूला होता है P A plus P B minus P A intersection B, ऐसा होता है। तो पी ए कितना है हमारे पास three by eight, P B कितना है हमारे पास वन बाई टू, और minus P A intersection B क्या है वन बाई फोर। तो एलसीएम ले लो भाई, यहाँ से एट आ रहा है, एट से डिवाइड किए वन तो थ्री, टू से किए फोर बार में तो फोर, और माइनस फोर से किए तो टू बार में टू, तो कितना आ रहा है सेवन माइनस टू ऊपर आया फाइव बाई एट। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। ये ट्वेंटी नाइन था हमारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। थर्टी देखो, पी ई हमारे पास है, पी एफ हमारे पास है, पी ए इंटरसेक ई इंटरसेक्शन है, अपने को निकालना है पी ई बाय एफ। तो P E by F conditional probability क्या होता है, P E intersection F by P F, ये होता है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। तो पी ई इंटरसेक्शन एफ क्या है टू पॉइंट जीरो और पी एफ क्या है जीरो पॉइंट थ्री, पॉइंट पॉइंट हटा दो तो आंसर आ रहा है टू बाई थ्री। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ तक था हमारा ऑप्शन वाला, जो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए थे, एक सही था, हम लोगों ने सारा बना लिया। अब चलो चलते हम लोग फिल इन द ब्लैंक्स में। पहला देखो क्या है तुम्हारा जी एक्स, तो जी एक्स क्या है तुम्हारा x by x minus one है, तो अब बोल रहा है जी माइनस थ्री, तो भाई जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ माइनस थ्री डाल दो, तो minus three minus three minus one, तो minus three by minus four, तो माइनस माइनस कट गया, तो कितना आ रहा है थ्री बाई फोर। तो हमारा जो यहाँ जो फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा वो आएगा थ्री बाई फोर, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ते हैं। तो देखो ये क्या है तुम्हारा, ये तो फॉर्मूला है तुम्हारा, ठीक है, कि tan inverse x plus tan inverse y equal to क्या होता है, tan inverse x plus y by one minus x y, ये तो फार्मूला है, डायरेक्ट फार्मूला ही पूछा है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखो क्या है तुम्हारा, ये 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 भी फार्मूला है, integration root under a square minus x square. तो इसका क्या होता है तुम्हारा, अगर ध्यान से देखो तो ये होता है तुम्हारा एक्स बाई टू, और जो था वही डाल दो, root under a square minus x square plus क्या होता है a square by two, a square by two ध्यान देना, और sine inverse x by a, x by a और प्लस सी, ये हमारा इसका फॉर्मूला। तो याद कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है बेटा। इसका सीरीज का बहुत सारा फॉर्मूला, जैसे a square minus x square, a square plus x square, है ना, तो वो जितना भी सीरीज वाला फॉर्मूला वो याद कर लेना, इस तरह का फॉर्मूला जरूर पूछेगा। अब याद कर लेना, थोड़ा लेंदी फॉर्मूला तो आदमी भूल भी जाता है, तो इसको आप लोग जरूर याद रख लोगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो थर्टी फोर, थर्टी फोर क्या है तुम्हारे पास, ये इसको आई अगर मान लो तो क्या आ जाएगा, zero to pi by four one by one plus x square d x. तो ये जो one by one plus one by one plus x square का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स, तो ये तो हमारा टेन इनवर्स एक्स हो गया, और इस पर लिमिट लगा दो जीरो से पाई बाई फोर, तो ये कितना आ गया तुम्हारा tan inverse pi by four minus टेन इनवर्स जीरो, तो ये आ गया one minus zero equals to one. तो हमारा जो इसमें फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा वो क्या है आंसर, वन आएगा, ठीक है। ये वन हमारा सही आंसर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो solution of the differential equation क्या है हमारे पास, d y by d x equals to one by x है। तो क्या करते हैं, वेरिएबल सेपरेबल, डी वाई को एक तरफ रखते हैं और यहाँ आ गया d d x by x, और अब हम लोग दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देते हैं। तो डी वाई का इंटीग्रेशन वाई आ गया और वन बाई एक्स का आ गया लॉग एक्स और प्लस सी, तो ये हमारा इसका सॉल्यूशन हो गया। तो क्या आ जाएगा, y equals to log modulus x plus c, ये हमारा इसका सॉल्यूशन हो गया, ठीक है बच्चों। तो ये था तुम्हारा थर्टी फाइव। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो I dot J, ये तो पता ही अपने को क्या होता है, I dot J, आई और जे के बीच में कितना का एंगल होता है, जीरो। तो जब सॉरी नाइन्टी का एंगल होता है, और जब किसी भी डॉट प्रोडक्ट में नाइन्टी का एंगल होगा तो वो क्या आ जाएगा तुम्हारा, I dot J zero हो जाएगा। क्या आ जाएगा, I dot J zero हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो I dot J हमारा जीरो हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कहता है कि ए डॉट बी जीरो है, इसका मतलब ए और बी के बीच का कितना एंगल है, pi by two, ninety degree ना, पाई बाई टू लिख दो और नाइन्टी डिग्री लिख दो, एक ही बात है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब बोल रहा है कि डायरेक्शन रेशियो, क्या डायरेक्शन रेशियो ऑफ लाइन, इस लाइन का डायरेक्शन रेशियो, तो हमको पता है कि ये जो होता है ये डायरेक्शन रेशियो होता है लाइन का, ठीक है। ये वाला पॉइंट होता है और ये उसका डायरेक्शन रेशियो होता है। तो कितना आ गया, three i plus two j और प्लस एट के, ये तुम्हारा डायरेक्शन रेशियो हो गया, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब कह रहा है A and B are event such that, कह रहा है पी ए बाई बी और पी बी बाई ए दोनों बराबर है। तो जब पी ए बाई बी और पी बी बाई ए दोनों बराबर है तो ध्यान दो, आ, तो P A by B equals to है पी बी बाई ए। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया P A intersection B by P B और P B intersection A by P A, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये दोनों तो कैंसिल हो गया हमारा, P A intersection B, P B intersection A खत्म, और इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो पी बी इक्वल्स टू कितना आ रहा है, पी ए आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो then P A equals to P B, ठीक है बच्चों, पी ए और पी बी दोनों बराबर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टी है, लास्ट क्वेश्चन है। पी ए क्या है, वन बाई टू है, पी बी जीरो है। तो पी ए बाई बी का अगर हम लोग बात करें तो पी ए बाई बी का अगर हम लोग बात करें तो क्या आता है, P A intersection B by P B. अच्छा ऊपर तो कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, पी ए इंटरसेक्शन बी, लेकिन यहाँ ना जोर जोर से चीख चीख के क्या बोल रहा है कि पी बी जीरो है, और जैसा ही नीचे जीरो हो गया इसका मतलब is not defined, not डिफाइंड, ये डिफाइंड नहीं होगा। ठीक है बच्चों, तो हम लोगों ने जितने भी ऑब्जेक्टिव्स आए थे मॉडल पेपर में हम लोगों ने सारा उसको सॉल्व कर लिया। उम्मीद करते हैं आप लोगों को भी समझ में आया होगा। तो बच्चों फटाफट आप लोगों के लिए इतना मेहनत की है, एक लाइक तो बनता है, आप लोग लाइक ज़रूर करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक जितना भी एग्ज़ाम मटेरियल होता है बोर्ड में ट्वेल्व बोर्ड के लिए, वो सारा का सारा हम एक एक करके अपलोड करने वाले हैं चैनल पर। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग नेक्स्ट पार्ट जो है इसका, जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला पार्ट है, वो हम सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, बाय।